हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लर्न Technical में। फिर से दोस्तों नई recruitment की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। इस बार recruitment दोस्तों walk in interview की है, यानी कि आपको किसी भी तरह की जो है वो इनविटेशन की वेट नहीं करनी है, आपको सीधा उनके बताए हुए वेन्यू पे जाके इंटरव्यू देना है। लेकिन इंटरव्यू देने से पहले आपको अप्लाई ज़रूर करना है। recruitment आ रही है indigo airline की तरफ से, जिसमें कि Cabin Crew और Ground Staff के लिए आवेदन मांगे गए हैं। Cabin Crew के लिए फीमेल candidate जो है, जिनके पास इंडियन पासपोर्ट है, वो अप्लाई कर सकती हैं। और अगर आप जो है वो कस्टमर सर्विस, रैम्प, सिक्योरिटी यानी कि Ground Staff के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो मेल और फीमेल candidate दोनों कर सकते हैं। ट्वेल्थ के साथ भी recruitment है और ग्रेजुएशन के साथ भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल में हम लोग बात करने वाले हैं इस walk in interview hiring event के बारे में, जो कि indigo airline की तरफ से जारी करा गया है। और अलग-अलग डेट्स को अलग-अलग cities में इंटरव्यू हैं। और अच्छा यही है कि आप अपनी सिटी के लिए आवेदन करिएगा। अगर आपकी सिटी में ये आता है तो ही जो है वो इंटरव्यू के लिए जाइएगा, लेकिन उससे पहले आवेदन ज़रूर करिएगा। कैसे आवेदन करना है वीडियो के लास्ट में आपको ज़रूर बताऊंगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक ज़रूरी डिटेल का पता चल जाए। फिर आपको बार-बार जो है वो कमेंट सेक्शन में आके क्वेश्चंस नहीं पूछने पड़ेंगे। बाकी फिर भी अगर आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, उनके आंसर्स देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा जहां तक मुझे जानकारी होगी। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं डेट्स की और cities की। कुछ डेट्स जो है वो निकल चुकी हैं, जैसे कि 10 नवंबर, अभी आप 10 नवंबर को जाके इंटरव्यू नहीं दे सकते हैं। 11 नवंबर, 12 नवंबर और नवंबर के मंथ का ये पूरा शेड्यूल है, जिसमें कि Cabin Crew की recruitment है और यहाँ पे Officer Executive की recruitment है। और दोनों ही recruitment में Fresher's भी अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपके पास किसी तरह का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Cabin Crew की, उसके बाद बात करेंगे हम लोग Ground Staff की। तो Cabin Crew के इंटरव्यू के लिए दोस्तों एयरबस के लिए यहाँ पे मान लीजिए इसको आपने ओपन करा तो यहाँ पे आपको सारी जानकारी जो है वो देखने को मिल जाएगी। इसमें सिर्फ फीमेल candidate आवेदन कर सकती हैं। ये जो Cabin Crew की recruitment है, female Indian national Indian passport के साथ अप्लाई कर सकती हैं। 18 से लेकर 27 साल तक एज होनी चाहिए, 18 से कम 27 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पे हाइट का भी criteria रखा गया है और इसके अलावा जो है और भी बहुत सारी जानकारी यहाँ पे दी गई है, जो अगर आप रीड करेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी। बाकी किसी भी तरह का विजिबल टैटू मार्क नहीं होना चाहिए और जो लोग जो हैं, जो candidate जो हैं वो Cabin Crew की तैयारी कर रहे हैं, उनको इन सारी चीज़ों की जानकारी ऑलरेडी है। बाकी आके आप यहाँ पे रीड करिएगा, आपको बहुत सारी चीज़ों का पता चल जाएगा। आपकी जो है वो इंग्लिश और हिंदी अच्छी होनी चाहिए, आपको बोलने में, पढ़ने में, लिखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए इंग्लिश पे और हिंदी पे, तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा रिक्वायरमेंट क्या-क्या है उसकी जानकारी यहाँ पे पूरी दी गई है कि आपको पासपोर्ट साइज पिक्चर्स लेके जानी है, अपनी मार्कशीट्स लेके जानी है, क्या आपको ड्रेसअप करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। इसके अलावा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी यहाँ पे बताई गई हैं। अभी अगर ये सारी चीज़ों को हम लोग छोड़ दें तो आप यहाँ पे राइट साइड पे देख सकते हैं नवंबर 11। इसी तरह आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, मान लीजिए आप लखनऊ के लिए आवेदन करना चाहते हैं, आप जयपुर के लिए चाहते हैं, तो जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पे आपको एड्रेस दिख जाएगा और इसी एड्रेस पे आपको जाके जो है वो इंटरव्यू देना है। अभी मान लीजिए यहाँ सुबह आठ से चार बजे तक उन्होंने बताया है, यहाँ पे होटल का नाम बताया है, यहाँ पे डेट बताई है और टाइमिंग बता दी है। अभी आपको क्या करना है, आपको लॉग इन टू रजिस्टर पे रजिस्टर करके उसके बाद आपको जो है वहाँ पे जाना है। बिना अप्लाई करे हुए आप मत जाइएगा, हो सकता है वो आपको एंटरटेन ना करें। और आप अपनी सिटी में हैं और आपकी सिटी में ये इंटरव्यू है तो ही जाइएगा। इसके अलावा अगर बात करें कि कौन-कौन सी सिटी में ये हो रहा है, तो चंडीगढ़ में हो रहा है, कोची में हो रहा है, पुणे में, अहमदाबाद में, जयपुर में, बेंगलुरु में हो रहा है। इसके अलावा गुवाहाटी में है और बेंगलुरु के अलावा चेन्नई में भी है और भी बहुत सारी सिटीज़ हैं। और हो सकता है जब तक आप जो है यहाँ पे विजिट करें यहाँ पे और भी सिटीज़ ऐड हो जाएं। और यहाँ पे अभी आगे दिसंबर का भी पूरा शेड्यूल जो है वो आने वाला है, नवंबर तक का तो आ चुका है। तो बाकी अगर आपको लगे कि आपको अप्लाई करना है और आपको पार्टिसिपेट करना है इस इवेंट में, तो आप ज़रूर Registration कर लीजिएगा। Registration कैसे करना है वो भी थोड़ी देर में बताऊंगा। आप फिलहाल बात कर लेते हैं Officer Executive Customer Service के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। इसमें दोस्तों ट्वेल्थ पास मांगा गया है और इसके अलावा जो है कम्युनिकेशन स्किल्स आपके अच्छे होने चाहिए। अगर आप जो हैं वो कस्टमर सर्विस के लिए जाना चाहते हैं, कस्टमर सर्विस एप्टीट्यूड होना चाहिए और आप रोटेशनल शिफ्ट में काम करने के लिए रेडी होने चाहिए। अठारह से सत्ताईस साल तक एज का क्राइटेरिया रखा गया और टैटू यहाँ पे भी विजिबल नहीं होना चाहिए, यानी कि दिखना नहीं चाहिए नेक पे। और इसके अलावा दोस्तों एयरपोर्ट ऑपरेशंस की अगर आपको जो है आप जानकारी है, एक्सपीरियंस है आपके पास, तो आपको इसमें फ़ायदा मिल जाएगा। बाकी आप सारी चीज़ें अपने सीवी में लिख दीजिएगा और सीवी भी साथ में लेके जाना है। बाकी यहाँ पे रिक्वायरमेंट में उन्होंने बताया कि कस्टमर सर्विस के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए, पर्सनैलिटी आपकी अच्छी होनी चाहिए। सिक्योरिटी के लिए उन्होंने वेदर ऑल वेदर कंडीशंस में आप जो है अडेप्टेबल होने चाहिए। और इसके अलावा जो है वो रैंप के लिए भी उन्होंने लिखा है। बाकी अगर आपके पास जो है एक्सपीरियंस है या आपके पास लाइसेंस है, लोड एंड ट्रिम लाइसेंस है या basic A B S C C का सर्टिफिकेट है, एन सी सी बैकग्राउंड से आप आते हैं, तो यहाँ पे आपको एडवांटेज मिल सकता है। बाकी यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, मैंडेटरी recruitment वही है कि आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए। बाकी अठारह से सत्ताईस साल तक की एज है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी यहाँ पे भी इस recruitment पे भी सेम आपको राइट साइड पे यहाँ पे ये देखिए फ्राइडे को ट्वेल्थ नवंबर को ये होने वाला है सुबह नौ से ग्यारह बजे तक। और कहाँ पे होने वाला है यहाँ पे पूरा एड्रेस दिया गया है। ऐसे ही अलग-अलग सिटीज़ के लिए अलग-अलग एड्रेस हैं और आप उसी सिटी से आते हैं तो ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट करिएगा, लेकिन पार्टिसिपेट करने से पहले आपको रजिस्टर करना है। और अब बात करते हैं कि आपको Registration कैसे करनी है। और एक और चीज़ ध्यान में रखिएगा, किसी भी तरह की फ़ीस किसी को भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये किसी भी तरह की फ़ीस आपसे चार्ज नहीं करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों log in to register now पे क्लिक करना है और उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद ईमेल और पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा, लेकिन आपको नीचे आना है और यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद first name, last name, email और पासवर्ड आपको खुद क्रिएट करना है। और पासवर्ड को जो है आप क्रिएट करेंगे तो आपको स्पेशल करैक्टर इन्वॉल्व करने हैं, न्यूमेरिकल नंबर्स जो है वो इन्वॉल्व करने हैं इसमें, और इसी के साथ जो है आपका अपर केस लेटर और लोअर केस लेटर, इनका कॉम्बिनेशन बिठाइएगा तभी पासवर्ड यहाँ पे जो है वो एक्सेप्ट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करके साइन अप कर देना है। फिर लॉगिन करके आप जो है आपके पास आईडी आ जाएगा, आप अप्लाई कर देंगे और उसके बाद जाके आप इंटरव्यू दे सकते हैं, फिर आपको कोई नहीं रोकेगा। लेकिन अगर आप जो है वो रजिस्ट्रेशन नहीं करते तो हो सकता है आपको दिक्कत हो, तो इसीलिए रजिस्टर करके जाइएगा, क्योंकि ऐसा जो है उन्होंने अपने जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको रजिस्टर करना बहुत ज़रूरी है वहाँ पे जो है जाने से पहले। और किसी भी तरह के पैसे ये लोग चार्ज कर नहीं रहे हैं, तो अगर आपकी सिटी में ये हो रहा है तो ज़रूर जाके जो है वो इंटरव्यू दीजिएगा। और इसके अलावा अगर आपको लगे कि कोई परेशानी आ रही है, कोई दिक्कत आ रही है, कमेंट सेक्शन खुला है, कमेंट सेक्शन में आके आप आपकी जितनी भी क्वेश्चंस हैं उनको लिख सकते हैं। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है indigo airline की तरफ से। अगर आप cabin क्रू में इंटरेस्टेड हैं या आप इंटरव्यू देना चाहते हैं Officer Executive के लिए, तो ये बढ़िया मौका है आपके लिए। आपने ट्वेल्थ करी हुई है, आप ग्रेजुएट हैं, आप फीमेल candidate हैं, cabin crew में इंटरेस्टेड हैं, तो आप ज़रूर जो है इन इवेंट्स में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। जैसे कोई नई Job Update आती है, वो चाहे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हो चाहे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हो, मैं आप तक ज़रूर जानकारी पहुंचाऊंगा। सो मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।